नव संवत्सर आगमन की आप सभी को हृदय से मंगल कामनाएं। संवत 2078 13 अप्रैल 2021 से 1 अप्रैल 2022 तक चलायमान रहेगा। ग्रहीय व्यवस्थाओं का जो ये आधार है 13 अप्रैल 2021 को कुछ इस तरह से रहेगा। हालांकि हम अंग्रेजी कैलेंडर के अनुसार आप सभी के सम्मुख वार्षिक वर्षफल की स्थितियां लेकर आते हैं, किंतु अप्रैल, मई और जून के महीनों में ग्रहीय व्यवस्था तीव्रगामी आधार पर परिवर्तित हो रही है। तो इसी वजह से नव संवत्सर के आधार पर चलते हुए जो जो यहाँ पर स्थिराकांक्षी ग्रह हैं वो अपने परिवर्तन के स्वरूप के साथ में होंगे, तो क्या फलाफल निकल कर आ सकते हैं। शनिदेव जो कि महान्यायाधिपति हैं, उनकी तीसरी, सातवीं और दसवीं दृष्टि किस तरह के फल निरूपण को सामने रखने वाली होगी। स्वराशि स्थान में चल रहे हैं, तो वहीं देवगुरु बृहस्पति भी 6 अप्रैल के बाद से ही कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे, जहां 20 जून 2021 के समय अंतराल से कुंभ में ही वक्री हो जाएंगे। साथ ही साथ में आप देखिए कि जो 14 सितंबर 2021 का समय अंतराल रहेगा वहां पुनः मकर में प्रवेश कर जाएंगे। तो वहीं 18 अक्टूबर 2021 एक ऐसी तारीख रहेगी जहां देव गुरु बृहस्पति इस संवत्सर अंतराल में पुनः जो एक तरह से मार्गी होने वाली स्थितियां होती है, वक्री से निकलकर वहां आ चुके होंगे। 20 नवंबर 2021 के बाद से ही कुंभ राशि में मार्गी अवस्थाओं में चलायमान रहने वाले होंगे। शनिदेव 23 मई 2021 को वक्रगत अवस्थाओं में आएंगे, तो वहीं 11 अक्टूबर 2021 तक इनका क्रम मकर राशि में वक्रगत आधार पर ही चलने वाला रहेगा। ये सारी ही महत्वपूर्ण स्थितियां क्या संकेत दे रही है, इसकी चर्चा करते हैं, जिससे कि हम भावी आधार को और अच्छे से समझने का यत्न और प्रयत्न कर पाएं। प्रथम दृष्टिगोचर आधार पर यदि मैं देवगुरु बृहस्पति की ही चर्चा करूं, क्योंकि आजीविका के साधन जीवन में प्रमुखता के साथ में चल सकते हैं और वहीं पर इच्छा शक्ति के भाव भी क्या कह रहे हैं, स्वप्रबंधन सेल्फ मैनेजमेंट की अप्रोच क्या कहेगी, तो वहीं मानसिक सुख किस तरह से निकल कर आएगा, आइए इसकी चर्चा करें। देवगुरु बृहस्पति की जो ये स्थितियां 14 सितंबर 2021 तक चलायमान रहेगी, आपके लिए कर्म क्षेत्र के अंदर प्रगति का आधार लेकर आएगी। कोई भी साहसिक निर्णय आप अपनी जॉब को लेकर लेना चाहते हैं तो वहां पर भी गमनशील हो सकते हैं। धनागमन बहुत बेहतर तरीके से रहेगा। वाणी नियंत्रण के आधार पर रहेगी। कुटुंबी जनों के आधार पर कुछ ऐसे खर्चे निकल कर आ सकते हैं जिनकी संभावनाएं कम थी। ये वर्ष और ये जो संवत्सर अंतराल है, इसके साथ में आपको जो स्वास्थ्य से संबंधित स्टमक को रिलेट करते हुए प्रॉब्लम्स होती है वहाँ ख्याल रखने की आवश्यकताएं हैं। हालांकि 14 सितंबर से 20 नवंबर तक का अंतराल ऐसा रहेगा जहां एक रिलीफ की पॉसिबल अप्रोच भी बनी रहने वाली होगी। गौर करने लायक बात यह है कि शनिदेव की स्थितियां अपने उच्च राशि स्थान को देखने वाली होगी। देव गुरु बृहस्पति नौवीं दृष्टि से यहाँ शुक्र के राशि स्थान को देखने वाले होंगे।
इसी वजह से कोई भी ऋण से संबंधित आधार लंबे समय से आपको परेशान कर रहे थे, कोई लोन ले रखा था या बिजनेस के एक्सपांशन के लिए किसी व्यक्ति विशेष से मदद ली थी, किंतु अब दुविधाएं आ चुकी है। इस पूरे ही वर्ष वहां समाधान की स्थितियां आपके सामने आने वाली रहेंगी। आपका पूरा ही जो फोकस है उस ऋण को चुकता करने के साथ में चलने वाला होगा। शत्रुओं के साथ में यहाँ एक बड़ी ही रोचक स्थिति बनती है। आप देखिए कि जो लोग कॉम्पिटिटर्स की शक्ल में व्यापार में हैं या जो कलीग्स हैं हमारी तरक्की को रोकने का प्रयास कर रहे हैं, वो भी एक तरह से इनडायरेक्ट अप्रोच में एनिमीज के स्वरूप में ही है। जहां डिप्लोमेसी की रिक्वायरमेंट है वहां आप उनको डिप्लोमेसी के साथ में नियंत्रित करने वाले होंगे और जहां एग्रेसिव रहकर अपने कर्म के बूते उनको समझाना है, ये प्रवृत्तियां भी यहाँ आपके लिए बनी रहेगी। और जब शनिदेव तीसरी दृष्टि से लाभ भाव को देवगुरु बृहस्पति के राशि स्थान को देखने वाले होंगे तो वहाँ कोई ऐसी नकारात्मक अप्रोच निकल कर नहीं आती है शत्रुओं के द्वारा। ये एक बहुत बड़ा इंडिकेशन यहाँ सामने रहने वाला होगा। इसी के साथ में ये भी गौर करने लायक बात है कि जो शनिदेव की दृष्टि पराक्रम भाव पर रहेगी, जैसा मैंने आपको बताया कि आप साहसिक निर्णय अपने जॉब के अंदर ले सकते हैं और साहसिक निर्णय के साथ में उस निर्णय को सही साबित करने की आवश्यकताएं भी होती है। सिर्फ परिवर्तन की स्थितियां तो एक बात है, इस परिवर्तन के साथ में हम क्या आगे देख रहे हैं, क्या वहां जाकर खुद को एस्टेब्लिश कर पा रहे हैं, ये जो मानक है आपको काफी हद तक सपोर्ट देने वाला होगा। भाग्येश भाग्य भाव में है, किंतु महान्यायाधिपति यहाँ पर भाग्येश हैं। आध्यात्मिक चिंतन रहेगा, जहां पर भी जाएंगे एक स्थिरता के स्वरूप की ओर जाने वाले होंगे। और वहीं पर यह भी गौर करने लायक बात है कि जो ये नवम भाव की स्थितियां हैं आपके अनुभवों को पूरे तरीके से सहयोग के आधार के रूप में लेकर चलने वाली रहेगी। नव संवत्सर की इस स्थिति में ये एक बहुत बड़ी पॉजिटिविटी सामने निकल कर आती है। एक और बात यहाँ जो देवगुरु बृहस्पति के साथ में जुड़ी हुई है, मानसिक सुख 14 सितंबर तक कर्म के साथ में वृद्धि की ओर जाने वाला होगा। और वहीं माता भाव के साथ में कोई भी भूमि संबंधित दुराव लंबे समय से अटका हुआ था, वहां से भी सॉल्यूशन सामने निकल कर आ सकते हैं। सर्विस इंडस्ट्री संबंधी किसी भी कामकाज के साथ में, टिम्बर संबंधी किसी भी कामकाज और हॉर्टिकल्चर संबंधी कोई भी कार्य विशेषज्ञ के साथ में आप अपने जीवन को जोड़ना चाहते हैं, वहां नयापन देख रहे हैं, आप वहां निरंतरता के साथ में आगे बढ़ने वाले रहें, बेटरमेंट की अप्रोच निकल कर आने वाली रहेगी। इसी के साथ जो 14 सितंबर से लेकर 20 नवंबर 2021 तक का समय अंतराल है, ये स्पिरिचुअल प्रोग्रेस के लिए काफ़ी हद तक अच्छा कहा जाएगा। ये समय आपको आत्मविश्वास में वृद्धि देकर जाएगा। शिक्षा संबंधित कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय जो आपके जीवन में लंबे समय से अटके हुए थे, आप देखिए कि अभी आप नौकरी पेशा जीवन में हैं, किंतु एक दूरगामी गोल सेट करके चल रहे हैं कि पुनः यहाँ पर नौकरी के साथ में हम शिक्षा की ओर जाएंगे तो वहाँ 14 सितंबर से 20 नवंबर 2021 तक का समय अंतराल अति महत्वपूर्ण कहा जा सकता है। ये भी एक प्रमुख आधार। इसी के साथ में शेयर मार्केट संबंधी कार्य विशेषक में ये पूरा ही जो वर्ष अंतराल है काफ़ी हद तक आपके लिए बेहतर रहने वाला रहेगा, स्थिरता के प्रतीक के रूप में उभरेगा। मार्केटिंग संबंधी कामकाज में भी यहाँ आपके हस्तक्षेप बढ़ते चले जाएंगे। वहीं यदि मैं राहु और केतु की बात करूं तो आप देखिए कि आत्मविश्वास होने के साथ ही साथ में शुरुआती स्तर से ही आपके लिए यहाँ पर संशय बने रहेंगे। किसी कामकाज की पूर्णता कर ली और उसके बाद में लगा कि अगली बार क्या इसी कार्य को हम पूर्ण कर पाएंगे, ये मन के भीतर के संदेह हैं जो व्यक्ति को बारंबार परेशान करते हैं। जहां जो निर्णय आप ले चुके वहां स्थिर रहने का प्रयास करना आपके लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक है। इस मूल मंत्र को आप अपने भीतर अपनाकर चलने का प्रयास ज़रूर करने वाले हों। और वहीं पर जो निर्णायक मौकों के ऊपर आप आत्मविश्वास की कमी महसूस करें, वहां शिव उपासना के साथ में निरंतर चलायमान रहिएगा। गृहस्थ आपको कहीं पर भी जल्दबाजी में निर्णय लेते हुए दिखाई दें तो ये गौर करने की आवश्यकताएं रहेंगी कि हम उनको भी स्थिर करने का प्रयास करें। जहां पर लग रहा है कि वो बहुत जल्दी निर्णय की तरफ हैं या उसके अंदर गलती की संभावना है, एक बार रुकें, उनको ये समझाएं कि अभी थोड़ा सा सोचना चाहिए, उसके बाद में ही आप परिवर्तन की ओर जाएं। घर परिवार में कोई भी निर्णय आप ले रहे हैं तो जल्दबाजी के अंदर कोई भी निर्णय लिया और फिर पछतावा छूट गया, ऐसी प्रवृत्तियों से बचें। जो व्यापारिक साझेदारियां वर्षों से निर्बाध गति से चल रही थी, छोटी सी बात निकल कर आती है, आपको लगता है कि अब यहाँ निबाह नहीं हो पाएगा, हमको चेंजेस की तरफ जाना चाहिए, खुद के स्वतंत्र व्यापार की ओर जाना चाहिए। जिस रिश्ते के साथ में इतनी उम्मीदें बंधी, आर्थिक तंत्र के साथ में स्वतंत्रता ली, एक छोटी सी गफलत वहां सामने आती है और व्यक्ति ये सोचता है कि यहां पर नकारात्मकता आ चुकी है। ऐसी स्थितियों से आप पूरे तरीके से स्वयं को संभालने का प्रयास जरूर कीजिएगा। तो वहीं पर छोटे-छोटे मनमुटाव जो कई बार गृहस्थ से निकल कर आते हैं, उनसे भी एक दूरी बनाकर रखने का प्रयास आप जरूर करने वाले रहें। ये एक निवेदन मैं आपसे करना चाहूँगा। शिक्षा में भी डिस्ट्रैक्शन की अप्रोच सामने आ सकती है। राहु की ये जो दृष्टि है आपको यहाँ पर आकस्मिक स्तर पर शेयर मार्केट या कोई भी ऐसे कार्यक्षेत्र से लाभ देती है, किंतु लाभ देते ही दूसरे आधार के ऊपर व्यक्ति ये सोचता है कि जो मैं कर रहा हूं वो ही सही है और इसी रफ्तार के साथ में चलता हूं, वहां से निर्णय के साथ में कई बार गलतियां निकल कर आती है। ऐसी प्रवृत्तियों से बचने की आपको पूरी पूरी आवश्यकताएं हैं। यहां आप देखिएगा कि जो मंगल की शुरुआती स्थिति 13 अप्रैल को यहां वृषभ राशि में रहेगी, 14 अप्रैल को ही मंगल यहां मिथुन राशि स्थान में प्रवेश कर जाएंगे। हालांकि देवगुरु बृहस्पति का नियंत्रण रहेगा, किंतु ये जो अप्रैल और मई का महीना है, यहां आप अपनी वाणी पर बहुत ज्यादा संयम स्थापित करने का कार्य करें।
ऐसी स्थितियां कई बार निकल कर आती है कि व्यक्ति अपनी रफ्तार के साथ में चल रहा है, कामकाज पूरे हो रहे हैं, एक व्यक्ति उसको उकसाने का काम करता है और वहीं से आप अपने ऊपर नियंत्रण नहीं रख पाते और कोई ऐसी बात बोल देते हैं कि संबंध में बिगाड़ आ जाए, हमारी जो रफ्तार चल रही थी उसके अंदर नेगेटिविटी निकल कर आ जाए, उससे बचना होगा। हालांकि 14 अप्रैल से लेकर जो 20 मई तक का समय अंतराल रहेगा, यहां आपके लिए अटका हुआ रुपया और पैसा निकलने की संभावनाएं भी बनती है। रिसर्च संबंधी कामकाज, भूगर्भीय व्यवस्थाओं संबंधी कामकाज के साथ में मंगल अपने प्रभाव को तीव्रगामी आधार पर यहां सामने रखने वाले होंगे। 16 अप्रैल के बाद से ही जब बुध अपनी अवस्थाओं को परिवर्तित कर जाएंगे और यहां पर जब बुध मंगल के परिवर्तन की स्थितियां रहेंगी तो आप कमीशनिंग संबंधी किसी भी कामकाज में नई शुरुआत की ओर बढ़ने का कार्य आसानी से करने वाले होंगे। ये भी एक स्पष्टता है। और वहीं जो शुक्र का आधार यहां लक्षाधिपति योग को शुरुआत से ही बना रहा है, इस शुरुआत को बेहद उत्तम कहा जा सकता है। जो एक तरह से धनागमन की स्थितियां होती है, यदि वो सिर्फ संचय की तरफ जा रही है तो व्यक्ति उपभोग नहीं कर पाता। यदि हम सिर्फ यही सोच लें कि पैसा शामिल करना है, उसके एक तरह से आनंद की ओर नहीं जाना है, तो वहां से भी मन के भीतर कुंठा और दुराव आने लगते हैं। धन आसक्ति जो कई बार एक स्थिति है वो जीवन के भीतर निकल कर आती है, उससे बचने के लिए यहां शुक्र की स्थितियां शुरुआत से ही आपको खर्च के साथ में जोड़े रहने वाली होगी। हालांकि मधुमेह जनित रोगों से आप 4 मई तक सावधान रहने का प्रयास जरूर कीजिएगा। मैं एक और निवेदन यहां आपसे करना चाहूंगा कि 23 मई से लेकर जो 11 अक्टूबर 2021 तक का समय अंतराल है, आप कंस्ट्रक्शन संबंधी किसी भी गतिविधि में नएपन के साथ में आगे बढ़ना चाहते हैं, वहां पर भी तीव्रगामी होकर चलना आपके लिए अति उत्तम रहेगा। नौकरी पेशा जीवन में सक्रियता के आधार लंबे समय से नहीं थे, यहां कोई भी ऑफर आपके सामने आता है, भले ही वो कमीशन संबंधी बेस के साथ में हो, कोई मित्र कह रहा हो कि जुड़ जाइए, इस काम को बढ़ाइए और हम आपको यहां से धन लाभ देंगे, सहज स्वीकारोक्ति की ओर जाना, अपनी स्थितियों को संभालना, उसके बाद में पुनः रोटेशन की ओर आना, ये सारी ही प्रवृत्तियां यहां पर आपके लिए नजर आती है। तो कुल जमा जोड़ संशय की स्थितियों से बचें। धनागमन के अंदर पुराना अटका हुआ रुपया और पैसा काफी हद तक आपको सहयोग देने वाला होगा। वाणी पर नियंत्रण है अप्रैल और मई के महीनों में, वहां से सावधान रहें। तो वहीं जो सितंबर, अक्टूबर, नवंबर के महीने रहेंगे, यहां से आपके पराक्रम में उत्कृष्ट वृद्धि होती चली जाएगी। महत्वाकांक्षाएं नियंत्रण के साथ में चलने वाली होंगी। भाइयों के साथ उन महीनों में संबंध सुधरेंगे और वहीं पर जो भूमि संबंधित कामकाज है उसमें एक महत्वपूर्ण महीना रहेगा आपके लिए अगस्त और सितंबर का, जब सूर्यदेव का संक्रांति क्रम अगस्त के दूसरे पखवाड़े से लेकर सितंबर के पहले पखवाड़े तक यहां चतुर्थ भाव के साथ में चलने वाला होगा।
वो भी एक महत्वपूर्ण आधार, किंतु हृदय जनित रोगों से वहां सावधान रहिएगा। शुरुआत से ही आपके लिए जो बुध की स्थितियां दो दिनों के भीतर भीतर यानी 14 से 16 अप्रैल के मध्य भी प्रबंधन संबंधी कामकाज में कोई महत्वपूर्ण निर्णय लेना हो वहां सहयोग की गतिविधियों को निर्मित करेगी और शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में भी वृद्धि के पैमाने वहां तय हो सकते हैं। बृहस्पति का दृष्टि निक्षेपण यहां पर है, शनिदेव का दृष्टि निक्षेपण षष्ठ भाव पर है। ऋण संबंधी आधार से समाधान और वहीं पर शत्रु नियंत्रण में रहने वाले होंगे। फ्लेक्सिबल अप्रोच को अपने साथ में लेकर चलिएगा, किंतु आप यहां जो उदर से संबंधित स्टमक को रिलेट करती हुई प्रॉब्लम्स होती है उससे सावधान रहें। गृहस्थ को जल्दबाजी से बचाएं। व्यापारिक साझेदारियों में इस नव संवत्सर क्रम के अंदर और अधिक संभल कर चलना आवश्यक। रिसर्च संबंधी कामकाज में वृद्धि रहेगी। इसी के साथ में भाग्य और आध्यात्मिक चिंतन में भी यहां संपूर्ण सरोकार निहितार्थ रहने वाले हैं। दशम भाव की स्थितियों में इच्छा शक्ति का अभाव पूरे ही वर्ष नहीं रहने वाला। सूर्यदेव की स्थितियां यहां जब अपने उच्च राशि स्थान के साथ 14 अप्रैल के बाद से जुड़ जाएगी तो अनिद्रा जनित रोग सामने आ सकते हैं, किंतु लक्षाधिपति योग आपको काफी हद तक सहयोग देने वाला रहेगा। तो ये था नव संवत्सर के साथ में चल रहा राशिफल। हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ निरंतर हाजिर होते रहेंगे। धन्यवाद और कोटिशः आभार।